हेलो दोस्तों, पेशेंट मेडिकल assessment का टॉपिक आज हम कंटिन्यू लेक्चर डिस्कस करेंगे और इस लेक्चर का नाम है head to toe examination. अब जैसे इसके नाम से क्लियर हो रहा है, एक पेशेंट का ऐसा examination जो हेड से टो तक किया जाएगा, ये फाइंड आउट करने के लिए कि एक्सटर्नल फाइंडिंग्स क्या मिल रही हैं पेशेंट की। External findings means like patient visibly देखने में कौन कौन सी फाइंडिंग्स उसकी मिल रही हैं, इसको देखने के लिए हम head to toe examination करते हैं और ये स्पेशली करते हैं जब पेशेंट hospital में इनिशियल फेज में एडमिट होता है। तो examination का जो सबसे पहला पॉइंट बनता है वो बनता है general appearance, कि क्लाइंट की general appearance कैसी है। और इसमें सबसे पहला पॉइंट है नरिशमेंट, कि क्लाइंट की स्टेटस कैसा है according to nourishment, well nourish है, अंडर नरिश है, ये पॉइंट सबसे पहला बनता है। उसके बाद में बनता है बॉडी बिल्ड, क्लाइंट की बॉडी बिल्ड थिन है और ओबीज है, ये क्लाइंट बॉडी थिन के साथ में और ये पेशेंट ओबीज के साथ में। इसके बाद है पेशेंट की health, पेशेंट हेल्दी है और अनहेल्दी है। नेक्स्ट पॉइंट बनता है एक्टिविटी, पेशेंट एक्टिव है और डल है। तो ये सब पॉइंट general appearance के साथ में बनते हैं। तो जितने भी पॉइंट आपको पेशेंट के विजिबल दिखाई देते हैं वो ये general appearance में हम क्लाइंट के देख लेते हैं। General appearance के बाद नेक्स्ट पॉइंट बनेगा हमारा मेंटल स्टेटस, कि क्लाइंट का मेंटल स्टेटस कैसा है। फर्स्ट पॉइंट है कॉन्शियसनेस चेक करनी है हमें, और कॉन्शियसनेस में हम चेक करते हैं कॉन्शियस है क्लाइंट या फिर अनकॉन्शियस है। फुली अवेयर क्लाइंट होगा तो कॉन्शियस बोलेंगे, और फुली अनकॉन्शियस सिचुएशन मतलब एक ऐसी सिचुएशन जिसमें क्लाइंट रिस्पॉन्ड बिल्कुल भी नहीं करता तो अनकॉन्शियस सिचुएशन है। और इन दोनों की कॉन्शियस अनकॉन्शियस के बीच की सिचुएशन है डिलीरियस या फिर डिलीरियम जो सिचुएशन होती है जिसमें सेमी कॉन्शियस कंडीशन हम बोलते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है टॉकिंग इनकोहरेंटली, क्लाइंट से हम रिस्पॉन्स कुछ मांगते हैं और वो इर्रेलेवेंट आंसर अगर दे रहा है तो वो हम टॉकिंग इनकोहरेंटली में ऐड करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है उसका लुक। लुक कैसा है कि क्लाइंट अपनी डिजीज़ को लेके, कंडीशन को लेके एंक्सियस है, वरी है या फिर डिप्रेस है। इन सभी में डिफरेंस करने के बाद ये सिचुएशन जैसे डिप्रेसिव सिचुएशन में भी हो सकती है, एंक्सियस सिचुएशन या वरीड सिचुएशन हो सकती है, तो उसमें हम मेंटल स्टेटस क्लाइंट का चेक करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है बॉडी कर्व, कि क्लाइंट का बॉडी कर्व कैसा है। और बॉडी कर्व में ये सिचुएशन देख सकते हो आप कि क्लाइंट का स्पेन अगर स्पाइन अगर इरेक्ट पोजीशन में होगा तो ये नॉर्मल होगी। अगर फॉरवर्ड बेंडिंग होगी, लंबार अगर फॉरवर्ड बेंड की तरफ यहाँ पे दिख रहा है आपको कि लंबार फॉरवर्ड बेंड है तो ये कंडीशन होगी लॉर्डोसिस, और बैकवर्ड स्पाइन है तो ये बनेगी काइफोसिस। अगर एस शेप की है स्ट्रक्चर, अगर एस शेप बना रही है यहाँ पे स्पाइन देखो एस शेप बना रही है तो इसको बोलते हैं स्कोलियोसिस। तो ये सिचुएशन बॉडी कर्व में देखते हैं, लॉर्डोसिस, काइफोसिस एंड स्कोलियोसिस। अगर नॉर्मल होगा तो नॉर्मल फाइंडिंग के साथ में हम ये फाइंडिंग लिखेंगे कि नो एबनॉर्मल बॉडी कर्व ऐसा लिखेंगे कुछ। इसके बाद लिखेंगे मूवमेंट, कि क्लाइंट का मूवमेंट कैसा है, और सभी लिम्स का हम मूवमेंट चेक करते हैं कि क्लाइंट के लिम्स प्रॉपर मूव करते हैं या नहीं करते। इसके बाद पॉइंट बनता है हमारा क्लाइंट का हाइट एंड weight.
क्लाइंट का हाइट वेट कितना है, जो भी क्लाइंट का हाइट और वेट होगा वो हम मेज़र करेंगे। और ये इंपॉर्टेंट भी है बी एस ए को कैलकुलेट करने के लिए, जिससे कि ड्रग डोज हम पेशेंट में एडमिनिस्टर करते हैं उसके लिए भी इंपॉर्टेंट होता है हाइट और वेट को मेज़र करना, उसके अकॉर्डिंग ड्रग डोज को कैलकुलेट किया जाता है। हाइट एंड वेट के बाद नेक्स्ट पॉइंट बनता है हमारा skin condition, कि पेशेंट की skin condition कैसी है। इसमें सबसे पहला पॉइंट है कलर। कलर में है पहला पॉइंट है पालर, कि पेलनेस अगर होगा बॉडी में तो वो पालर को डिपेंड करेगा, और उसके बाद जॉन्डिस, पेलनेस और ज़्यादा इंक्रीज हो सकती है, तो ये सिम्टम हो सकते हैं शायद जॉन्डिस वाले सिचुएशन के साथ। और पर्टिकुलर एरिया में अगर ब्लड सप्लाई रुक गई है तो उसे साइनोस कंडीशन बोलते हैं, या फिर फ्लशिंग के साथ में सिचुएशन है, तो ये सिचुएशन तो कहीं बन नहीं रही है स्किन के साथ में। इसके बाद बनता है पॉइंट टेक्सचर। टेक्सचर में ड्राई हो सकती है स्किन, या फिर फ्लेक बन सकते हैं, या फिर रिंकल बन सकते हैं, या फिर एक्सेसिव मॉइस्चर देखने के लिए मिलता है। जैसे फ्लेकिंग में जो स्किन है वो सुपरफिशियली शेड ऑफ होने लग जाती है, जैसे आप इस डायग्राम में देख सकते हो, ये एक फ्लेकिंग का डायग्राम है। उसके बाद दूसरा रिंकल की स्किन रिंकल्ड होने लग जाती है, और ये एक्सेसिव स्वेटिंग या फिर एक्सेसिव मॉइस्चर आपको देखने के लिए मिलता है, तो वो आप पॉइंट जो मेंशन करोगे वो पॉइंट टेक्सचर में आप मेंशन करोगे। इसके बाद आता है टेम्परेचर की बॉडी का टेम्परेचर कैसा है, ये आप टच करके भी कर सकते हो या फिर थर्मामीटर से भी आप चेक करते हो, क्योंकि थर्मामीटर भी सुपरफिशियल स्किन का टेम्परेचर बताता है। इसके बाद टेम्परेचर में हम वार्म देखेंगे कि कोल्ड है या फिर क्लैमी है। क्लैमी मतलब जिसमें एक्सेसिव पर्सपायरेशन देखने के लिए मिलता है, तो ये जो स्किन है वो कौन सी है, क्लैमी। कोल्ड क्लैमी स्किन भी हो सकती है, ऐसा कुछ हो देखने के लिए मिलेगा तो हम वही फाइंडिंग को मेंशन करेंगे। इसके बाद स्किन में कोई लीजन तो नहीं है। लीजन में मैक्यूल हो सकता है, पेप्यूल, वेसिकल्स, वुंड, एक्स्ट्रा, ये सब अगर है तो वो सब हम स्किन assessment के बाद नेक्स्ट पॉइंट बनता है हेड एंड फेस assessment. और हेड में सबसे पहला पॉइंट है shape of skull and fontanelles. Different type की शेप्स हो सकती हैं स्कल्स की, जैसे ऐसे डायग्राम में देखो, इसमें ये नॉर्मल शेप है। इसके बाद में कि हेड जो स्कल की लेंथ है इस वाले पॉइंट में शॉर्ट है जिसको बोलते हैं ब्रेकिसेफेली, और इस वाले लेंथ में इनलार्ज है जिसको बोलते हैं स्कलोसेफेली। तो ये टाइम देख लेते हैं। साथ साथ में फॉन्टेनल्स का फॉर्मेशन कैसा है, जैसे इसके बीच में जो ये स्यूचर्स जो आपस में मिलते हैं तो उसको फॉन्टेनल्स बोलते हैं, और फॉन्टेनल्स की सिचुएशन क्या कैसी बनती है, और स्पेशली पीडियाट्रिक पेशेंट में ये फॉन्टेनल्स की फाइंडिंग्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट बनता है इसमें स्कल सर्कमफ्रेंसेस। स्कैल्प में देखते हैं हम, स्कैल्प क्लीन है, conditions of hair, dandruff, pediculosis, infection like ringworm, कहीं ऐसी सिचुएशन तो नहीं बन रही है स्कैल्प के अंदर। अब स्कैल्प के बाद देखते हैं हम फेस, कि फेस में पेलनेस तो नहीं है, पेलनेस अगेन शो करेगा जॉन्डिस को। फ्लश्ड फेस है या फिर पफी फेस है, puffy face generally cardiac condition में या फिर रिनल फेलियर वाली कंडीशन में मिलता है देखने के लिए। नेफ्रोटिक सिंड्रोम में भी पफी फेस मिल सकता है देखने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है fatigue, pain, fear, anxiety, enlargement of parotid gland, कि पैरोटिड ग्लैंड कहीं इनलार्ज तो नहीं है। इस वाले डायग्राम में आप देखो ये पफी फेस है, जबकि ये दूसरे में पैरोटिड ग्लैंड जो प्रेजेंट होती हैं इन जाइगोमेटिक बोन के नियर प्रेजेंट होती है, स्किन के जस्ट नियर। तो आप ये देख सकते हो अगर ग्लैंड इनलार्ज रहेगी तो इस तरह से जस्ट ईयर के पास में, कान के पास में हमें ऐसा इनलार्जमेंट देखने के लिए मिल सकता है। तो पैरोटिड ग्लैंड की इनलार्जमेंट देखने के लिए मिल सकती है। तो ये सभी फाइंडिंग्स बताती हैं कि पेशेंट कंडीशन नॉर्मल या एबनॉर्मल है किसी पर्टिकुलर कंडीशन को लेके। नेक्स्ट पॉइंट है आई। आईज में हमें देखना है, सबसे पहला पॉइंट है आईब्रोज, कि आईब्रो क्या है कि प्रेजेंट है या एब्सेंट है। ये जो आईब्रोज हैं ये प्रेजेंट है या एब्सेंट है, जो भी फाइंडिंग होगी हम लिख देंगे। नेक्स्ट पॉइंट है आई लैशेस। आई लैशेस में इन्फेक्शन प्रेजेंट है या स्टाई प्रेजेंट है। जो ये डायग्राम में है ये क्या है, स्टाई कंडीशन है आई लैशेस में। इसके बाद है आईलिड। आईलिड में अडीमा, लीजन, एक्ट्रोपियन और फिर एंट्रोपियन कंडीशन देखते हैं। एक्ट्रोपियन मीन्स होता है कि अगर आईलिड आउटवर्डली मूव कर जाए, और एंट्रोपियन मतलब जब आईलिड इनवर्डली मूव कर जाए। अब इस डायग्राम में आप देखो कि आई लैशेस हैं जो इनवर्डली मूव कर गई हैं, ये कंडीशन है जिसमें ये आईलिड है वो इनवर्डली मूव कर गई है तो इसे बोलते हैं एंट्रोपियन। और जबकि आउट, ये सेकंड इमेज है ये एक्ट्रोपियन की है जिसमें आईलिड आउटवर्डली मूव कर गई है, तो ये नीचे की तरफ आई लैशेस देख सकते हो आप, ये आउटवर्डली मूव कर गई है तो इसे बोलते हैं हम एक्ट्रोपियन। तो ये आई लैशेस की, सॉरी आईलिड की अलग अलग कंडीशंस हैं। नेक्स्ट पॉइंट बनता है आईबॉल। आईबॉल में पॉइंट है कि आईबॉल संकन है या फिर प्रोट्रूड है। आईबॉल संकन आईलिड है जबकि प्रोट्रूड दिखाई दे रही है सेकंड इमेज में, तो ये सब हम आईबॉल में चेक करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कंजक्टाइवा। कंजक्टाइवा पेल है, रेड है और पुरुलेंट है। नेक्स्ट पॉइंट है स्क्लेरा। स्क्लेरा जो स्किन आई का वाइट पोर्शन दिखाई देता है उसे स्क्लेरा बोलते हैं। तो स्क्लेरा में जॉन्डिस सिचुएशन तो नहीं है। ये सभी फाइंडिंग्स अगेन जॉन्डिस की बता रहा है। इसके बाद है कॉर्निया और आइरिस। ये क्या है, अगर आइरिस या कॉर्निया इरेगुलरिटी या अब्रेशन कोई भी दिखाई देगा तो वो हम इसमें मेंशन करते हैं। अब्रेशन मतलब कोई भी कॉर्निया में अगर इंजरी दिखाई दे रही है वो फाइंडिंग यहाँ पे मेंशन करनी है। इसके बाद है पुपिल्स। पुपिल्स डायलेटेड है। जनरली डेड कंडीशन जब भी होता है क्लाइंट को हम डिसाइड करते हैं वो पुपिल से ही डिसाइड करते हैं। तो डायलेटेड सिचुएशन है या फिर कंस्ट्रक्टेड सिचुएशन है, ये सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक के भी सिम्टम यहाँ पे शो करते हैं कि क्लाइंट अगर ओवर एंक्सियस हो, होता है तो मे भी डायलेटेड मिल सकती है देखने के लिए, और रिलैक्स जब होता है तो उस टाइम डायलेट नहीं होती है पीपल्स। तो पुपिल्स का डायलेट होना या फिर कंस्ट्रिक्शन और रिएक्शन टू लाइट्स कि जब लाइट का रिस्पॉन्ड हम कराते हैं तो तब उस टाइम कैसे रिस्पॉन्ड करती हैं पुपिल्स। इसके बाद है लेंस। लेंस ओपेक है और ट्रांसपेरेंट है। ट्रांसपेरेंट अगर होगा तो क्लियर विजिबल होगा और ओपेक होगा तो ये कंडीशन वो करेगा कैटरेक्ट के लिए। नेक्स्ट कंडीशन है फंडस।
फंडस में कंजेशन, हेमरेजिक स्पॉट्स तो नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है आई बॉल। आई बॉल में स्ट्राबिस्मस या फिर स्क्वेंट हम चेक करते हैं। तो ये जो इस कंडीशन है बिल्कुल सेंटर में आई बॉल दोनों होनी चाहिए, लेकिन ये आउटसाइड अगर प्रेजेंट है या एक सेंटर में मिड लाइन में है और दूसरी आउटसाइड प्रेजेंट है तो ये स्क्विंट का साइन है, ये भी अगेन स्क्विंट का साइन है। तो ये सब देखने के लिए मिल सकती हैं आई मसल्स के साथ में। नेक्स्ट पॉइंट है विजन। विजन में देखते हैं कि क्लाइंट का विजन नॉर्मल है, मायोपिया या फिर हाइपरमेट्रोपिया है। तो ये क्लाइंट से हम डिस्कस करने के बाद पूछते हैं कि डिफरेंट टाइप के स्नेलन चार्ट होते हैं, उससे हमें डिसाइड हो जाता है कि क्लाइंट हाइपरमेट्रोपिया या फिर मायोपिया या फिर नॉर्मल विजन के साथ में है। तो ये सब फाइंडिंग्स हमें आई के साथ में देखने के लिए मिलती हैं। इसके बाद ईयर्स। ईयर्स में सबसे पहले एक्सटर्नल ईयर। एक्सटर्नल ईयर में हम देखते हैं कि कहीं डिस्चार्ज तो नहीं है, सेरोमेन ऑब्स्ट्रक्शन तो नहीं कर रहा है, या फिर ईयर पासेस को हम चेक करते हैं। जैसे ये डायग्राम में यहाँ पे क्या है, ईयर ऑब्स्ट्रक्ट हो गया due to in presence of wax. Wax जब इकट्ठा हो जाता है तो ऑब्स्ट्रक्शन कॉज करता है, तो ये सब हम चेक करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है टिम्पेनिक मेम्ब्रेन। टिम्पेनिक मेम्ब्रेन के चेक करने के लिए हम परफोरेशन, कोई लीजन या कोई फिर बल्जिंग तो नहीं है, ये सब ओटोस्कोप से चेक करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हियरिंग। हियरिंग एक्टिविटी कैसी है, हियरिंग एक्यूटी के लिए बोला गया कि हियरिंग के लिए रिस्पॉन्ड कैसा है क्लाइंट का, तो ये सब हम चेक किया करते हैं ईयर्स के अंदर। ये स्पेशल फाइंडिंग्स है, जितने फाइंडिंग्स है आप इसको नोट डाउन करते रहो, ये सभी एग्जाम में पूछी जाती है और कभी भी आप examination करने जाते हो क्लाइंट का तो तभी ये सभी के सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट पॉइंट है नोज। नोज में फर्स्ट पॉइंट है एक्सटर्नल नेयर्स। तो एक्सटर्नल नेयर्स में क्रस्ट या कोई डिस्चार्ज तो नहीं है। ये जो डायग्राम है इसमें एक्सटर्नल नेयर्स शो कर रहा है और एक्सटर्नल नेयर्स में कि कोई डिस्चार्ज या फिर कोई क्रस्ट तो प्रेजेंट नहीं है, ये सब हमें देखना होता है। नेक्स्ट पॉइंट है नोस्ट्रिल। नोस्ट्रिल में इन्फ्ला इन्फ्लामेशन ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन या फिर सेप्टल डेविएशन, डीएनएस से बोलते हैं इसको, डेविएटेड नेसल सेप्टम, कहीं डेविएट तो नहीं है, तो ये सब नोज की फाइंडिंग्स शो करते हैं। इसके बाद पॉइंट है माउथ एंड फेरिंग्स कि माउथ एंड फेरिंग्स में देखते हैं हम लिप्स, लिप्स में रेडनेस, स्वेलिंग, क्रस्ट, साइनोसिस या फिर एंगुलर स्टोमेटाइटिस। ये डायग्राम जो बन रहा है वो एंगुलर स्टोमेटाइटिस का बन रहा है कि एंगुलर एरिया में कहीं इन्फ्लामेशन तो नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं odour of mouth, foul smelling है या नॉर्मल स्मेलिंग है। टीथ में देखते हैं कहीं टीथ डिस्कलर हैं और डेंटल कैरीज तो नहीं है, जैसे कि आप ये डायग्राम में देख सकते हो, ये टीथ की एबनॉर्मलिटी शो कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है mucous membrane and gums, ulceration and bleeding, swelling, pus formation, जो भी म्यूकस मेम्ब्रेन में दिखाई देगा या गम्स में दिखाई देगा वो हम फाइंडिंग करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है टंग। टंग में paleness, dryness, lesion, sores, furrows और टंग टाई वाली सिचुएशन कभी बनती है, जैसे इसमें दिख रहे हो आप, ये टंग टाई वाली सिचुएशन है। जो भी फ्रेनुलम होता है, फ्रेनुलम शॉर्ट अगर होगा तो टंग अपनी हो सकती, मूव ज़्यादा फ्रीली मूव नहीं कर सकती, तो ऐसा टंग टाई वाली सिचुएशन बनती है। और ये सोरनेस जो इस डायग्राम में आप देख रहे हो, ये सब टंग के फाइंडिंग्स देखने के लिए मिलती हैं क्लाइंट में।
उसके बाद है throat and pharynx. Throat and pharynx में इनलार्ज टॉन्सिल्स, रेडनेस या फिर पस फॉर्मेशन तो नहीं है फेरिंग्स में। इसके बाद है नेक। नेक में हम देखते हैं लिम्फ नोड इनलार्जमेंट या फिर पेल्पेबल लिम्फ नोड देखते हैं नेक रीजन में। इसके बाद है thyroid gland, thyroid gland enlarge तो नहीं है, ये सब पॉइंट देखते हैं। इसके बाद है रेंज ऑफ मोशन, क्लाइंट की नेक को मूव कराते हैं कि कहीं फ्लेक्स करा के देखते हैं। जब फॉरवर्ड बेंडिंग होती है तो फ्लेक्स होने वाली situation, backward finding, backward movement होगा तो एक्सटेंशन, और रोटेट करा के देखते हैं कि क्लाइंट किसी भी पोजीशन में किसी भी मूवमेंट के साथ में एबनॉर्मल कंप्लेन तो नहीं कर रहा है, कि पेन की कंप्लेन या फिर स्ट्रेचिंग की कंप्लेन तो नहीं कर रहा है। ये सब नेक में हम चेक करते हैं। नेक examination के बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा चेस्ट। चेस्ट में हम देखते हैं thorax. Thorax की shape, symmetry of expansion and posture, ये सब देखते हैं कि क्लाइंट जब रेस्पिरेशन कर रहा है, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन करता है, तब शेप कैसी है thorax की। इसके बाद में ब्रेथ साउंड, डिफरेंट टाइप के ब्रेथ साउंड हो सकते हैं, इसको हम नेक्स्ट डिफरेंट लेक्चर, लेक्चर में पढ़ सकते हैं। डिफरेंट टाइप के साउंड हर एक अलग सिचुएशन को शो करते हैं। Sigh, swish, rattle, whistling, rales, crepitation, pleural rub, ये सब साउंड देखने के लिए मिल सकते हैं। जैसे विजलिंग साउंड नैरो पाथवे के साथ जब एयर क्रॉस होती है तो विजलिंग साउंड करती है। रेल्स, क्रेपिटेशन, ये सब साउंड हर एक पल्मोनरी कंडीशन को शो करती है। इसके लिए अलग से वीडियो होगी, लेकिन अगर ब्रेथ साउंड एबनॉर्मल होगा, वो जिस टाइप का भी साउंड होगा हम मेंशन करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है हार्ट। हार्ट में साइज, लोकेशन और cardiac murmur with the help of stethoscope से हम चेक करते हैं। नेक्स्ट है ब्रेस्ट, तो इनलार्ज इनलार्ज लिम्फ नोड को हम चेक करते हैं कि ब्रेस्ट में कहीं इनलार्ज लिम्फ नोड तो नहीं है। इसके बाद abdomen, abdomen में चेक करते हैं skin rashes, scars, hernia, ascites, distension या फिर प्रेगनेंसी वाली सिचुएशन इनलार्ज abdomen में देखते हैं कि abdomen इनलार्ज है या नहीं है। ऑस्कल्टेशन, ऑस्कल्टेशन में bowel sound, fetal heart sound check करते हैं। प्रेगनेंसी में फीटल हार्ट साउंड मिल सकता है देखने के लिए, या फिर बाउल साउंड कैसा है ये हम देख सकते हैं। फिर पेल्पेशन, पेल्पेशन में लिवर मार्जिन या फिर हेपेटोमेगाली कंडीशन को भी चेक कर सकते हैं। Palpable spleen, tenderness at the appendix या फिर इंग्वाइनल हर्निया, ये सब हम चेक कर सकते हैं। और ये सभी स्टेप्स हमने एब्डोमिनल के स्टेप्स पढ़े हैं लास्ट वीडियो में, जो physical examination का इंट्रोडक्शन था, तो वो आप वहाँ से पढ़ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड है इसका। नेक्स्ट पॉइंट है परकशन। परकशन में प्रेजेंस ऑफ गैस, फ्लूइड और मास परकशन से हम चेक करते हैं। इसके बाद extremity, movement of joint, tremor, cramping finger, ankle oedema, varicose vein या फिर रिफ्लेक्सेस, ये सब हम चेक करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है बैक। बैक में स्पाइना बाइफिडा कर्व भी चेक करते हैं। और स्पाइना में जैसे ऑलरेडी हमने जनरल appearance में चेक किया था, काइफोसिस, लोडोसिस, स्कोलियोसिस, ये भी चेक हम बैक में करते हैं। इसके बाद है पॉइंट जेनिटल और रेक्टम। जेनिटल में फर्स्ट पॉइंट है इंग्वाइनल लिम्फ नोड।
इनलार्ज हैं या फिर पेल्पेबल हैं। जो भी इंग्वाइनल नोड्स होते हैं इंग्वाइनल एरिया में, तो ये लिम्फ नोड हम चेक करते हैं पेल्पेट करने के बाद। नेक्स्ट पॉइंट है patency of urinary meatus and rectum. Infant में जनरली ये करते हैं कि मिएटस यूरी जो भी यूरिनरी मिएटस है उसकी पेटेंसी कैसी है, वो रिट्रैक्ट हो सकता नहीं हो सकता, और ये जनरली न्यूबॉर्न में हम चेक करते हैं। इसके बाद है टेस्टिस डिसेंट हुआ है या नहीं हुआ है। अडल्ट में भी चेक करते हैं और न्यूबॉर्न में भी चेक करते हैं कि टेस्टिस कितने डिसेंट है। अगर डिसेंट नहीं है तो शायद हो सकता है कि वो इंग्वाइनल कैनाल में अपवर्ड मूव कर गए हों। इसके बाद देखते हैं वजाइना में फीमेल्स में वजाइनल डिस्चार्ज, कहीं वजाइनल डिस्चार्ज है या नहीं है, अगर है भी तो किस कलर का है, क्योंकि अभी अगेन फाइंडिंग शो करता है इन्फ्लामेशन की, कहीं कैंडिड इन्फेक्शन है या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या फिर कोई वायरल इन्फेक्शन होगा तो उसकी भी फाइंडिंग शो कराता है वजाइनल डिस्चार्ज। नेक्स्ट पॉइंट है presence of sexually transmitted disease, वो वजाइनल डिस्चार्ज से या फिर कोई भी सिक्रेशन पेरिनियल सिक्रेशन से उससे पता चल सकता है इन्फ्लामेटरी साइन के द्वारा। उसके बाद हेमरॉइड्स के हेमरॉइड्स की कंडीशन को चेक करने के लिए इस डायग्राम में देख सकते हो, हेमरॉइड्स वाली सिचुएशन है जिसमें ब्लड वेसल्स इनलार्ज कर जाती हैं। अगर इंटरनली इनलार्ज हो रही है तो इंटरनल हर्निया बोलते हैं, अगर एक्सटर्नली एक्सटर्नल एरिया से हमें चेक होती हैं तो एक्सटर्नल हेमरॉइड्स भी उसको हम बोलते हैं। नेक्स्ट है इनलार्जमेंट ऑफ प्रोस्टेट ग्लैंड, तो ये रेक्टल examination के थ्रू हम प्रोस्टेट ग्लैंड को चेक कर सकते हैं। फिंगर इंसर्ट करने के बाद रेक्टल एरिया से उसके बाद चेक करते हैं, ये आप जो दिखाई दे रही है प्रोस्टेट ग्लैंड ये, तो प्रोस्टेट ग्लैंड अगर इनलार्ज होती है तो लोअर इंटेस्टाइन से ही इजीली पेल्पेट हो सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है पेल्विक मास, कि पेल्विक एरिया में कोई मास तो नहीं है। इसके बाद पॉइंट डिस्कस करते हैं, लास्ट पॉइंट है न्यूरोलॉजिकल टेस्ट, और न्यूरोलॉजिकल टेस्ट में कोऑर्डिनेशन टेस्ट, कि क्लाइंट का कोऑर्डिनेशन कैसा है, चाहे वॉकिंग के टाइम या फिर कोई भी एक्टिविटी के टाइम उसका कोऑर्डिनेशन। उसके बाद रिफ्लेक्सेस, क्लाइंट के रिफ्लेक्स कैसे हैं, कफिंग रिफ्लेक्स है या फिर स्नीजिंग रिफ्लेक्स, ये किसी डीप टेंडन रिफ्लेक्स कैसा है, ये सभी के रिफ्लेक्सेस को हम चेक करते हैं। उसके बाद इक्विलिब्रियम टेस्ट, डिफरेंट टाइप के इक्विलिब्रियम टेस्ट हैं न्यूरोलॉजिकल कंडीशन को असेस करने के लिए, वो सब हम फाइंड आउट करते हैं। नेक्स्ट चेक करते हैं टेस्ट ऑफ सेंसेशन। सेंसेशन के लिए डिफरेंट टेस्ट हो सकते हैं, चाहे तो आप कोल्ड सेंसेशन के लिए टेस्ट करो या फिर वार्म टेस्ट सेंसेशन के लिए टेस्ट करो। कभी ऐसा होता है कि सेंसेशन क्लाइंट में प्रेजेंट ही नहीं होता, तो वो सभी हम टेस्ट करते हैं न्यूरोलॉजिकल फाइंडिंग्स में। तो ये complete head to toe examination है। तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर। आई होप ये लेक्चर आपको समझ आया होगा। अगर ये लेक्चर समझ आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thank you so much and जय हिंद।